फरवरी 1921 से अजहयोग आंदोलन्ध प्रचार केरल में भी शुरू को गया 16 फरवरी 1921 को वहां इस सिलसिले में चार नेताओं को गिरफतार किया गया जिसमें दो हिंदू थे और दो मुसल्मान इस से केरल में असहयोग आंदोलन्ध ने और जोर पकड़ लिया जगा जगा जलूस निकाले गए विरोध प्रदर्शन होने लगे किरफतारियां हुई और लोग जेल रहे केरल में एक हजार वर्ष पहले मौपला लोग आकर बसे थी जो अर्बों के वन्षश थी उनमें से अधिकांश गरीब थे और अज्ञान में रूबिक थे वो खेती या छोटा मोटा व्यापार करते थे खिलाफत और असहयोग आंदोलन की सफ़ाओं में उन्होंने अंग्रेजों की सरकार द्वारा मुसल्मानों के साथ किये जा रहे दुर्वेवार की बात सुनी तो भड़क उठे उन्होंने विद्रो की घोशना कर दी और वो अंग्रेजों की तोकों बंदूकों का मुकाबल लिया गया इस दौरान की सबसे दर्दनाग घटना ये थी के करीब सौ से अधिक मुपला विद्रुणियों को मालगाडी के एक डिब्वे में ठूस कर गर्मी के मौसम की चलती दुपहर में काली कट से मद्रास लाया गया जब रास्ते में एक स्टेशन पर डिब्वे को खुला गया तो साठ से ज्यादा मुपला तम खुटने से मर चुके थी और बाकी की हालत कम भीज थी आखिर मदन मोहल मालविये और मौम्मद अले जिन्ना ने मामले को हल करना चाहा पर सफलता न मिली इसी पीच प्रिंस ओफ वेल्स के भारत आने का समाचार आया कॉंग्रिस ने उनका बहिश्कार करने के घोश न करती इससे ब्रिटिश हुकूमत और चड़ गई उसका दमन चक्र तेजी से चल पड़ा 17 नवंबर 1921 को जब प्रिंस ओफ वेल्स बंबई पहुचे तो उन्हें बंबई की सड़के और बाजार उजड़े हुए मिले पूरे नगर में हर्ताल थी दुर्भाग्य से बंबई में प्रदर्शनकारी फेड़ बेकाबू हो गई और तब विठिस सरकार को उसे दबाने के लिए बल प्रयोक करना पड़ा प्रिंस ओफ वेल्स जहां जहां गए उन्हें हर्तालों और प्रदर्शनों का सामना करना पड़ा प्रिंस ओफ वेल्स के कलकफ्ता पहुँशने से पहले ही सरकार विद्रोही प्रदर्शन से बचने के लिए गिरफ्तारिया कर रही इसी कारण देश बंदू चित्रंजन दास की पत्री उनके विध्वापेहन और उनकी भतीजी को गिरफ्तार कर लिया गया इस खबर पर गांधी जी ने कहा इन तीन महिलाओं को गिरफ्तार करके बिटिश हुकूमत ने बड़ी बहादुरी का काम किया है इस से हमारे देश की महिलाओं को स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने की प्रेढ़ना मिले कि इस समय तक सुभाष चंद्र बोस सक्रिय रू दखी थे। बिटिश सरकार के दमन कारेक्रमों के बावजूर्थी सुभाष चंद्र बोस के नित्रत्व में अनुशासित स्वयम सेवकों ने नारे लगा कर प्रिंस और विल्स का विरूद दिया। बिटिश हुकूमत इस विरूद को देखकर चौक थी क्योंकि उसे इसका आभास भी नहीं मिला था। फिर तो सुभाष चंद्र पोस और उनके साथ हजारों प्रदर्शनकारी स्वयम सेवक गिरफतार कर दिये गए। बात में सुभाष बावो को छे महिने की जेल की सजा सुनाई थे। दस दसंबर को देश बंधू चितरंजन दास को भी गिरफता गिरफतारी से पहले चितरंजन ने बड़ा ही ओजस्वी फशन दिया था। उन्होंने कहा था। मैं अपनी कलाईयों पर हटकड़ियों की चुभन और अपने शरीर पर बेड़ियों का बोज महसूस कर रहा हूं। यह दास्ता का तर्व है। समूचा भारत एक विशाल बंदिक रहे। कांग्रेश का काम रुखना नहीं चाहिए। इससे क्या फ़क पड़ता है कि मुझे पकड़ा जाता है यह छोड़ दिया जाता है। इससे क्या फ़क पड़ता है कि मैं जीवित रहूं यह मर जाऊंगा। जेल में सुभाष चंद्र भूक्स चितरंजन दास के संपर्त में आए। सुभाष बाबू ने वहां उनकी न सिर्फ सेवा की बलकि उनसे बहुत कुछ सीखा थी। उनके साथ राश्ट्रिय आंदोलन की कई योजनाइं भी बने। 27 दिसंबर 1921 को एहमदाबाद में कॉंग्रेस का 33 वा अधिवेशन शुरू था। इसकी स्वागत समिती के अध्यक्ष वल्लब भाई पटेल थी। अधिवेशन के अधिवेशन की अधिवेशन की कारवाई शुरू थी। एहमदाबाद पॉंग्रेस अधिवेशन में पहली बाग भाग लेने वाले लोग खद्दर पहन कराये थी। लोग कुर्सियों पर नहीं बलकि जमीन पर बैठे थी। भाशा भी अंग्रेजी नहीं बलकि हिंदुस्तानी थी। यहां असहयोग आंदोलन और भी तेज करने का निर्ण लिया गया थी। इसके साथ ही सविनाय अवग्या आंदोलन शुरू करने के थी अनुमती दे दे थी। जनता के मन में कॉंग्रेस के प्रतिविश्वास और सबर्पन की भावना आ चुकी। जातिय मत भेद और छुआचूट को दूर करने के लिए जिस तिलक स्वराज्य कोश की स्थापना की गई थी। उसमें एक करोड रुप्या एकट्टा हो चुका था। इसके साथ साथ विदेशी कप्रों की खूली, स्कूलों, कॉलेजों का भहिशकार और असयोग के सभी कारिक्रम तेजी से चल वहे थी। पाँच फरवरी 1922 को गोरकपुर के चौरी-चौरा में निहत्य ग्रामिर किसानों ने एक जुलूस निकाला। वो जय बोलते हुए शान्ती से जा रहे थी। अचानक उन्हें बिटिश अधिकारियों के नित्रत्व में आये पुलिस के दस्ते ने आगे बढ़ने से रूका और तितर-बितर हो जाने के लिए कहा। परन्तु फिल वहीं रजी रहे। इसके बाद पुलिस की गोलियां बरसने लगे। वो तब तक गोली बरसाते रहें चब तक गोलियां खत्म नहीं होई। गोलियां खत्म हो जाने पर पुलिस वाले घबरा कर ठाने चले गए और ठाना अंदर से बंद करूँता। फिल उत्ते जितु उठी। उसने ठाने में आग लगा दी। जिससे बीस पुलिस वाले चलकर मर गए। स्वतंतुता संग्राम के इत्मास में यही घटना चौरी-चौरा कांट के नाम से जानी जाती है। गांधी जी ने जब चौरी-चौरा कांट की खबर सुनी तो उन्होंने बारा फरवरी को ये खोशना कर दी कि अभी जनता सत्याग्रह करने लाइक नहीं हुई है। इसलिए असयोग आंदोलन समाप्त किया जाता है। गांधी जी ने जब इस तरह अचानक असयोग आंदोलन समाप्त कर दिया। तो इस पर न सिर्फ जनता बल्के कौमरस के बड़े-बड़े नेता भी गांधी जी से नाराज हो गए। इनमें चितरन जन्दास, मोती लाल लेह, लाला लाजपत्वाय, जवाह लाल लेहनु आदी प्रमुक्त। इस प्रकार एक तम अचानक आंदोलन बंद कर देने से गांधी जी की लोकप्रियता को भारी धपका लगा। और लोग उनके नित्रत्व में संदेह करने लगे। इधर प्रिटिश सरकार में जब गांधी जी के प्रती असंतोश फ्यलते लेखा, तो उसने अच्छा मौगा समझ कर उन्हें किरफ़तार कर लिया। 18 मार्च 1922 को एहमदाबाद में सेशन जज ग्रूम फिल्ट की अदालत में गांधी जी के खिलाफ मुकत्ना शुरूगवा। अदालत में गांधी जी ने अपने प्रभावशाले बयान में सरकार के राक्षसी कामों की मिल्दा और कहा कि ब्रिटिश सरकार के ये कार्रे किसी को भी राजग्रोही बना सकते। जज ग्रूम फिल्ट में तो जैसे पहले से ही फैसला सोच रखा था। उसने गांधी जी को जनता में असंतोष फ्यलाने के अपराद में छे वर्ष की साधारन प्रेट के सजा दे। गांधी जी को दिये गए इस कारवास से असहयोग आंदोलन कुछ बिला जरूर पढ़ गया लेकिन राष्ट्रिता की जोदी चलती रही। इतिहास कार मानते हैं कि असहयोग आंदोलन वास्तव में पहला जन आंदोलन था। कॉंग्रेस एक ऐसी संस्था बन गए थी जो विदेशी शासन की खिलाफ अहिंसात्मक विद्रोव को संचालित करने का जरिया बन गए थी। अब इस आंदोलन में सिर्फ बुद्धी जीवी ही नहीं बलकि आंजनता भी शामिल हो चुकी थी। बड़ी संख्या में किसान और मस्दूर भी शामिल हो गए थी। लोग हाथ का कता बुना कपड़ा खादी पहनने लगे थी। दरसल खादी स्वाधीनता सेनानी की पोशाग बन लेए थी। जेल उनकी ससुरात लोग हस्ते हस्ते गिरफ्तार होते और जेल जाते। अनेक शहरों में प्रदर्शन होते और जुलूस ने करते। और हाथ में जंडा लेकर आजादी का प्रसिध जंडा गीत काते। सदा शक्त बर्साने वाला, वीरो को हर्षाने वाला, प्रेम सुधा बर्साने वाला, मात्र भूमी का तन्मन सारा, जंडा उचा रहे हमारा। आओ प्यारे वीरो आओ देश धर्म पर बली-बली जाओ एक साथ सब मिलकर गाओ प्यारा भारत देश हमारा जंडा उचा रहे हमारा इसकी शान न जाने पाए चाहे जान भले ही जाए विश्व विजय करके दिख लाए तब होवे प्रणपूर्ण हमारा जंडा उचा रहे हमारा इस प्रसद्ध गीत के लेखक थे श्री श्यामलाल गुप्त पार्षट गांधी जी के आवान पर उन्होंने सन उन्ने सो उन्निस में नौकरी छोड़कर स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था उन्हें बाद में किरफ्तार करके 21 महिने की सगाधी गाती पार्षट जी 1920 से 1927 तक फतेपोर जिला कॉंग्रिस के अध्धक्ष रही उन्ही दिनों कानपूर के प्रसिद स्वतंतता सेनानी गणेश शंकर विद्यार्थी की प्रिर्णा से पार्षट जी ने दो जंडा गीत वो दोनों गीत राजर शी पुर्षोत्तन दास टंडन को खेजे गए तंडन जी ने जो गीत स्विक्रित किया वही बाद में लोगों का कंठहार बन गया लोगों ने इस गीत को तो यात अब था पर इसके रचेता श्यामलाल को प्रपार्ष पुपूल गया धीरे धीरे पंडित मोतिलाल नहरू और चित्रंजन दास की प्रेड़ना से राष्ट्रिय आंदोलन और कॉंग्रेस की राष्णिती में एक नई विचारधारा निजन में लिया उनका कहना था हमें मिर्हान मन्डलों के चुनावों में भाग लेना चाहिए ताके उनके माध्यम से हम सरकार के पास अपनी मांगे पहुचा सके सन 1923 में उखनावों में कॉंग्रेस के जिन नेताओं नने भाग लिया वह स्वराज्य दल के नाम से खळे या झा ई स्वराज्य दल को चुनावों में अच्छी सफलता मिली थी। पंडित मोतिलाल नेरू स्वराज्य दल के नेता थी। इसी बीच शचिंद्रनाथ सान्याल गुराम प्रसाद बिस्मिल आधी ने ख्रामतिकारी दल का संगठीं किया। सन 1924 में लखनव के पास काकोरी स्टेशन पर वेलगाड़ी रोपकर सरकारी खजाना लूटने के जुन में जिन लोगों को फिरक्तार किया गया। उनमें से प्रमुक्ते राम प्रसाद बिस्मिल अश्वा कुल्ला रोशन सिंग और राजेंद्रनाथ लाहिव। अन्ने लोगों को कारावास की लंदी सजाय दी केवल चंद्रशेखर आजाद नहीं बखड़े जा सकी। सन 1925 में देश बंधू चितरन जंदास के मृत प्रूप हो गए। इससे स्वराज्य दल के शक्ति कमजोथ हो गए। देश बंधू चितरन जंदास स्वतंतरता संग्राम के उन्नेताओं में से थे। जिन्होंने न सिर्फ मंगाल बलकि सारे देश के स्वतंतरता संग्राम को नेत्रत्र प्रदान किया था। प्रूप